हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Prabhash Mishra पर। दोस्तों, यदि हम बरौनी जंक्शन की बात करें तो बरौनी जंक्शन से देश के अधिकतर भागों के लिए ट्रेनें मिलती हैं, चाहे हम बात करें कोलकाता की, दिल्ली की, मुंबई की या फिर अमृतसर या फिर नॉर्थ ईस्ट के राज्यों की, हर जगह के लिए ट्रेन यहाँ से मिल जाती है। लेकिन यहाँ पे एक बड़ी परेशानी ये है कि यहाँ से कोई भी डायरेक्ट ट्रेन नहीं चलती है। यहाँ से चलने वाली अधिकतर ट्रेनें या तो नॉर्थ ईस्ट से आती हैं या फिर जयनगर या फिर सहरसा या फिर मुजफ्फरपुर, इन्हीं सब जगह से ट्रेन चलती है तो बरौनी को ट्रेन मिलती है, डायरेक्ट ट्रेनें नहीं है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे रेलवे ने बरौनी जंक्शन को एक बड़ा तोहफा दिया है और दो नई ट्रेनें दे दी हैं बरौनी जंक्शन को, जिसमें से एक ट्रेन एक फरवरी यानी यानी कि आज से लगभग दस दिन बाद बरौनी जंक्शन से चलने लगेगी और वहीं दोस्तों जो दूसरी ट्रेन होगी वो आज से करीब पांच महीने बाद यानी कि एक जून दो हज़ार इक्कीस से चलने लगेगी और दोनों ही ट्रेनों की नोटिफिकेशन भी निकाल दी गई है। दोस्तों ये कौन कौन सी ट्रेनें हैं, कहां कहां से चलेंगी, दोस्तों सारी बातें होंगी इस वीडियो में पूरी डिटेल के साथ। दोस्तों इससे पहले वीडियो शुरू मेरा आपसे आग्रह, यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं करते चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और कोई भी शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो दोस्तों अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम शुरू करते हैं अपनी पहली ट्रेन के साथ। दोस्तों ये जो ट्रेन है यह है गोरखपुर से बांद्रा टर्मिनस को जाने वाली Avadh Express. दोस्तों इस ट्रेन का एक्सटेंशन हो चुका है और अब यह ट्रेन बरौनी जंक्शन से एक फरवरी से चलने लगी और चलने लगेगी और इसकी नोटिफिकेशन भी आ चुकी है।
दोस्तों यदि हम यहाँ पे नोटिफिकेशन को देखें तो ये नोटिफिकेशन कल के दिन निकाली गई है यानी कि 22 जनवरी को। और यदि हम यहाँ पे नीचे के सेक्शन में आते हैं तो यहाँ पे बताया गया है commencement of service and extension, यानी कि कब से ये ट्रेन अपनी सर्विस चालू करेगी। डेट लिखी हुई है विथ विथ इफेक्ट फ्रॉम, यानी कि कब से, तो यहाँ पे बांद्रा टर्मिनस से डेट दी हुई है उनतीस जनवरी से, यानी कि उनतीस जनवरी को जब ये ट्रेन चलेगी बांद्रा टर्मिनस से तो ये गोरखपुर के लिए नहीं चलेगी बल्कि ये बरौनी जंक्शन के लिए चलेगी। और वहीं दोस्तों एक जनवरी एक फरवरी से ये ट्रेन बरौनी जंक्शन से बांद्रा टर्मिनस के लिए खुलेगी। ये ट्रेन बांद्रा टर्मिनस से सप्ताह में चार दिन चलेगी बरौनी के लिए, मंगलवार, बुधवार, शुक्रवार और रविवार को। और वहीं बरौनी से ये ट्रेन सोमवार, बुधवार, शुक्रवार और शनिवार को चलेगी, सप्ताह में मात्र चार दिन। दोस्तों यदि हम इसका स्टॉपेज देखें गोरखपुर के बाद तो ये ट्रेन गोरखपुर के बाद पिपराइच, कप्तानगंज, सिसवा बाजार, खडुआ सहित विभिन्न रेलवे स्टेशनों पर रुकते हुए नरकटियागंज, बेतिया, सुगौली, बापूधाम, मोतिहारी, चकिया रेलवे स्टेशन होते हुए मोतीपुर होते हुए Muzaffarpur_Junction आएगी। मुजफ्फरपुर के बाद ये ट्रेन समस्तीपुर होते हुए बरौनी जंक्शन तक जाएगी। दोस्तों बरौनी में इसके पहुंचने का जो टाइम होगा वो रात के करीब ग्यारह बज के दस मिनट होगा और ये ट्रेन वापसी में बरौनी जंक्शन से सुबह में सात बज के बीस मिनट पे चलेगी। दोस्तों ये तो हो गई पहली ट्रेन के की बात जो कि गोरखपुर से चलने वाली Avadh Express है। वहीं दोस्तों जो दूसरी ट्रेन है वह है मुजफ्फरपुर से बांद्रा टर्मिनस को जाने वाली Avadh Express. इस ट्रेन का भी एक्सटेंशन किया गया है बरौनी तक, लेकिन दोस्तों ये ट्रेन एक जून से चलने वाली है बरौनी जंक्शन से। जब ये ट्रेन बरौनी जंक्शन से चलने लगेगी तो बरौनी से मुंबई जाने के लिए सातों दिन एक ट्रेन मिल जाएगी जो कि सप्ताह में सातों दिन चलेगी, जिस कारण से बरौनी के जो लोग हैं उन्हें काफी ज्यादा फायदा होगा। दोस्तों यही वो दो ट्रेन है जो कि दी गई है बरौनी जंक्शन को। मुझे आशा है कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।